शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें कि खयरेद चाहता है तो खेत में पात मत धरना सेथक्राइब कि यह चाये अगर खोड़ सवारी नहीं करते हैं गिर जाएगा चला रहा है कटाई शुरू करो कि अगर किसी ने भी फसल को हाथ लगाया तो वहीं धेर कर दिया जाएगा कि अगर कि अगर कि अगर झा कि अगर जगर। कि अगर कि अन आज! सूराज! छोर दे उसे! तर्चू! चल्चू क्या हो रहा है? अज़ उपने का! नहीं! आज इस राक्षास को मैं जिन्दारी चोलूगा! सुर्चू! चोड़ देंगे! सुर्चू! सुर्चू! क्या बल्व मुझा रखा है? हमालाद में बंद कर दूँगा! बल्वा मैंने नहीं! पूछ लिजे इन सबसे! ये चंडाल मुझे मेरी फसल करने नहीं देरा? पूरी पॉज लेकर आया मेरी फसल को हसम करने के लिए! हवालाद में बंद हिसे कीजिए आप! अबे ओ! हवालाद में जाया इनके दुश्मन! कुवर रंबीर जो कर रहे हैं, कानूनी तोर पर ठीक ही कर रहे हैं! अब इन खेतों पर और फत्लों पर तेरा कोई हक नहीं है! हाँ! कभी ने! अब ये माटा लेका! मुनीम जी क्या कह रहे हैं दरोगाजी? हमारी ही खेतों और फत्लों पर हमारा अधिकार क्यों नहीं है? मा जी, ये सारे खेत और उनकी फसल से! आपके स्वर्गवासी पती ठाकुर भानु परताब सिंग अपनी वसियत में अपने बड़े लड़के राजिंदर सिंग के नाम लिगे थे! राजा की गुजर जाने के बाद इन सब पर उनकी विद्वा श्रीमती प्रभा देवी का हक बनता है! ये सरासर जूट है! जाल साजी है! दोका है! जूट और सच का फैसला अदालत करेगी! तब तक ये खेत और फसल अदालत के कब्दे में रहेंगे! गार्दो सरकारी एलान! अपनी ही करनी का फल है! नेकिया, रुस्वाईया, आपके पीछे चलेंगी आपकी परचाईया! कर से तक में पलए दर ऐंड़ा है! ळाल सक Otherwise I am विंदार्ण! आपकी जाल साथे का में अपकी चले आपकी बार्चाराज पेत और खनावccoli प्ता है! कर साथे कर तक मैं आपकी पुज़म्श्राणChान कर दोकितिता लोगराईया! कर साथे कर पार्ड़म्राईया! कर दो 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 इज़ाओनी कर दो तो उज़ाओनी करृदी और में धमानी बाद कर दो मत दोटी हुआ दो दो जब आगरा दो कर दो दो not लुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् कर दो कर दो माद दुर्गा के चर्णों में ये जो समाधी है अंबा की है अंबा अनंत पुर्गाओं की एक महान आत्मा थी जिसने इंसानियत सच्चाई और न्याय की खातर अपना जीवन बलेदान कर दिया आज के दिन अनंत पुर्गाओं के लोग जिसका नाम अब अंबा पुरी है अंबा की समाधी पर अपनी शद्धा और प्यार के भूल जहाने आते हैं आते हैं जादी, जादी, पैसा देना, इतने थेर हो गई पैले मा दुर्गा को प्रणाम कर, मुझे क्या acha न, सवेरे, सवेरे, शिराजी सीते, है तू जो नहाओ, तू तो फ़लो राजा या मुर्णा कर दो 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 इता? आखिर परसाथ के बखत आही गया आज बड़ा खुश है रहे तू भीको आरे खुशी का बतिया है माँ इसाल खेत में टमाटर गदराय के हुए है है किता कच्छे कच्छे टमाटर बीन डाल बापू हमका घर्मा बहुत काम पड़ा है सबजी भाजी कातनी है चुला चौका लीपना है बरतन भांडे मांजने है तुहार काम तू खुदी कर देखा मा तुम्हारे लाड़ प्यार ने इस चोगरे का दिमाग खराब कर दिया है ह आरे हूं काली आरे हूं तुझी भूली नहीं तुझी भूली नहीं तादी तादी तुझी चाचे का प्रसाद देना पर तेरा निखटू चाचा है कहां कर दो हुआ है हुआ है आध है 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 अलगा बाधा इसक्राइब जीकर वादा जीते रहो वद्या कि का चीटे जैसे भूरती पाई है अब इस चीते के सखे गेंडे इस शेर की आदी भूच को काटी अब तुम मखाले में तो उतरते नहीं लाओ तुम्हारी दूसरी तरफ के भी मूड दूओ अरे क्या लोंडियों की तरह वार कर रहे हो चारो तरफ से हमला करो दुश्मनों की तरह अरे ओ लकड़ी पहलवान चारो तरफ से दुश्मनों की तरह हमला हो गया तो यहीं पे धेर हो जाएगा लाठी के दम पे बड़ा एंट सा फिरे है बदन में तो जरा भी दम नहीं मेरे बदन में कितना दम है वो तुम्हें तुझे वक्त आने पर बता दूँगा अभी तुचुपचाब यहां से चूमंतर हो जाएगा यहां पर क्या तरे अकेले का राज है लट लेके अपने प्यादों के साथ दिंधर खेलता ही रहता है और अपने आपको बड़ा मर्द समझता है लल्लू कहीं का मैं लल्लू लल्लू है तेरा बाप चोड़ मेरा हाथ सर्जू छोड़ ना मुझे देर हो रही है बापो घर पर मठे के लिए बैठा होगा अरे बैठा रहने दे उस बनमानूस को तेरे इस मठे का तो मैं यहीं वारानियारा किये देता हूं कि अधार अधार आधम खोर तुने मेरी लॉंडिया की हंडिया क्यों फोड़ी शुकर कर मुनीम मैंने तेरी लॉंडिया की सिर्फ हंडिया ही फोड़ी है कुछ से कुछ इसका दिन दहारे जखाले में यहां क्यों आई यहां क्यों आये क्या हूं आई पैतों मठा लेकर चुक्टब घर जा रही थी और ये च्छटा बडमाश मेरे रास्ते में आगया मृजसे मेरा मठा चीन के पींगया कमबत और मेरी हंडी भी फड़ दी, मैं क्या करूँ ना मुन्या अरे अरे तुने तो मेरी रातों की नीन हराम कर रखिया गचकरन कि अधिया ना ना तेरी काली कर्टूतों का तो एक मिनट में गला घुड़ दू मैं जमी दासे कहके तेरा अखारा इस बंगर दू मैं हाँ कि अचैनला याज में इस बाइक निया जाए छुक्तकर है हम तुम्हों तुम्हारी सालग्राइब की बदाई दनी आया हैं जी जाजी जनाशा बापू की जैओ नाना जी मामा जी की बेश हूँ जैओ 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 जोटे कोवार की भीज्द जैओ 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 आये प्रवी अच्छा आशिरवाद भी देत है चलो पदारियो संधी जी बेटे की सालगे रह मुबारक हो सम्दार आपको भी पिराजी जय हो मा जय हो अरे आज भी हर साल की तरह हम जमाई राजा की सालगे रहा अपनी हवेली पर बड़ी थुमधाम से मना रहे हैं हमें बड़ी खुशी होगी अगर आप भी इस जशन में शामिल होकर बहुत खुशी होगी खुश रहो खुश रहो नहीं जय पिताजी तभा बेटी तुम हमेशा भूल जाती हूं बेटी का बाप बेटी के घर का पानी तक नहीं पीता तब ही तो बड़े मालिक हम आप ही किखर से सर्बदन वाकर लाए हैं कहो गरूप आनन में तो हो आनन तो आज शाम को आएगा सर्जू उस्ताद क्यों क्यों क्या रहत जीजा जी की सालगेरा की खुशी में आज हमने बनारस से खास तोर पे मुन्नी बाई को बलवाया है गुन्नी बाई पनारस वाली सची आहां चार इस बाकी नटनिया को देखने और सुनने के लिए मैं बरसों से तरस रहा हूँ गुन्नी बाई गुन्नी बाई मेरा प्यार करने का तो है इरादा मगर करूँगी मैं तुमसे ये वारा सुन मेरे शहजादी सब की हो गई शादी मेरे गया कवारा क्यों तिरवादे ने मारा तिरवादे ने मारा सुन मेरे शहजादी सब की हो गई शादी मेरे गया कवारा मेरे गया कवारा तिरवादे ने मारा तिरवादे ने मारा तिरवादे ने मारा तिरवादे ने मारा करते कल परसो परसो और तरसो सालम तोल में तेरी बीत गए बरसो हस्ता है चहर सारा मैं रह गया कवारा क्यों तिरवादे ने मारा तिरवादे ने मारा सुन मेरे शहजादी सब की हो गई शादी यार मेरे सारे है शकरे प्यारे हाक में पकड़के दिल मैंने दिन गुदारे मुश्किल है अब गुदारा मुश्किल है अब गुदारा मैं रह गया कमारा क्यों तिरवादे ने मारा सुन मेरे शहजादी सब की हो गई शादी क्यों उुदाधी च्प़ं की है कर दो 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 मेरे शैदादी सब की हो गई शादी मेरे गया कर दो क्यों पिरवादेन मारा यख़ के बंसे अ कर देखने कि चीजे एक दब बदमास है तुझ जैसी, आज तक तुने मुझे एक भी दमड़ी नहीं दी, और उसे क्या देख लिया, उस पे रुपे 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 निचावर कर रहा था, नास पीटे, आ, अरे जलोक्ती, उसके एक इशारे पर तो मैं अपनी जान भी क्या, तो फिर जा, मर, यहां क्यों बैठा है, जा ना, तो औरे उसकी गोद में हाँ, मैं भी आज ही अपने बापू से कह दूँगी, कि जल से जल मेरी शादी राम मुर्थी पहलवान से कर दे हाँ अरे वो तेरा ब्या क्या कराएगा, तेरा बाप तो अपनी शादी नहीं कर सका था, वो तो मेरी मा ने करवा दी ती तरस खाकर उस काट के उल्लू पर देख, मेरे बापू के बार में कुछ न बोलवाना अच्छा नहीं होगा अरे क्यों ना बोलू क्यों ना बोलू एक ही तो लंगूरे इस गाऊंवे साला बूड़ा खुंसर्ट अरे अरे चाचा तुर बड़ी लंबी उमर है तुम्हारी लेकिन मुझे तेरी उमर बड़ी छोटी लगे है सरकार के हुकम से नदूखो चाचा घर के हैं पहले तुए जूते खा यह भी घर के घर के जूते भी मुझे खिला दोगे चाचा तो क्या खाओगे हराम और हजार बास उत्ते कहा है कि मेरे घर की तरफ नदर मत करना तो तो तुम्हारी लोंडिया दाल रही है मुझ पर ले सबाल से अरे रुक रुक जा तेरी तक आज मैं तुम्हारी दिन्दा नहीं छोड़ूंगा गाउं के साथ पहले पहले अपना तो उतार गाहूं कहा हुआ रहा पहले हैं और अजमा में नहीं दॉन खार भी हो दॉन जाता है और भी करना कासी का या कर्विस दॉन जातर और मिलगा मैं को पर दिला दिया पुछ अपना भी तो सोचु चाचा लाधी को तु देल पिला दिया कुछ अपना भी तो सोचो अरे चल मेरे घोड़े टिक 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 चल मेरे घोड़े टिक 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 पता नहीं मा राज से मेरे गले में किच किच सी हो रही है दादी मेरे गले और आंग दोनों में किच किच हो रही है तुम चाचा भतीचा दोनों बहुत शरायरती हो लो मुझा लो क्या है रहे सुरज कुछ नहीं भाईया वह भाईया मुझे कुछ क्या कुछ बाबा चाचा को कुछ पैसे चाहिए देदो ना चाचा के वकिल तेरा चाचा गुंगा है क्या क्यों चाहिए पैसे भाईया मुझे मंडी से नहीं लाख्यां खरीबी है चुप कोई लाटी बाडी नहीं किसी दिन अपना सर फुडवाएगा किसी से ऐसे भी क्या है जी क्यों थोड़े से पैसो के लिए मेरे देवर जी का दिल दुखाते हो यह लो क्यों देवर जी का दि जाए हो जाए हो माम बाकी आओ गेकू बैठो घीता अपने बापू को ताजा मठा पिला अरे नहीं मा नहीं आए तो बार पे तो वैसे ही खुशी से बढ़ा है गीता के ससुराल वाले काल इसका सबुन मांगने आ रहे है अच्छा तो अपनी गीता जल्दी पराई हो जाए की कि नहीं मा नहीं हम तो कछोड कहीं लिए जाएंगे पडली कहीं की बेटी तो होती ही यह पराया धन एक मैं एक दिन तो जाना ही पड़ता है दीकू भंवान ने मुझे बेटे तो दिये पर मेरी बड़ी इच्छा थी कि मेरी अपनी एक बेटी होती सो गीता मुझे मिल तुझे बुरा ना लगे तो गीता का कर्यादान मुझे करने दे माँ तुमने हम लोगन के खातिर एतना किया है कि साथ जनम तक हम तो हारी कर्जा नहीं चुकाए सकी तोड़े हाथ से अगर एक कर्यादान हो जाई ठामार और यह गरीभ के बेटी का लोग पर लोग सुधर जाई नहीं रे लोग पर लोग तो मेरा सुधर गा यहाँ ओज के आरी आरी मारे पिछे खारी गोना ले जाराजाजी मोरी चड़ली जवानी गोना ले जाराजाजी ओ ग्याुवां के आरी आरी मारे पीछ खारी गौना ले जारा है, कौने भाई? ग्याँवां के आरी आरी मारे पीछ खारी गौना ले कि अरे ओ लंगूर की आउलाद सामने से मार ना पीछे से क्यों वार कर रही है जा जा पैसे के भाई क्या बोली तू क्या बोली क्या लंगूर की पहल नहीं अरे ओ लखड़ी पहलवान बेर भी नहीं जिले जाते अब मार के दिखा निशाने बाजनी मार मार के चलनी कर दूंगी मर्दूए राम कसम एक भी बेर नहीं लगने दूंगा अपने बदन पर और अगर लग गया तो लाठी चलाना छोड़ दूंगा तेरी कसम और एक बात मेरी भी सुन ले अगर तू बेर ना मार सकी तो जो मैं चाहूंगा वो तू मुझे करने देगी मन्जूर मन्जूर तो फेर चलो उतर मैंदान में हुआ हुआ है चल, मार, मार! येले! चल, चल! येले! क्यों, बेर कदाम? हाहा! मुकाल! मुकाल! आदा बेर तुम काओगी, और आदा बेर हम काओगी! आद आदा ने थाकुर साब आदे तुम ने थाकुर साब आधे नमस्कर गाव आशियों हर साल की तरह इस साल भी गाव अनन्पुर और बाकी के दस गाओं के पंचो ने सर्वसम्मति से आधरनिय ठाकुर जज़वीर सिंग जी को ही अपना सरपंचुना है आगर ज़स्वीर सिंकी जाए। जाए, याकर जास्वीर संकी जाए! अदे बैच आँ बैच आँ, बैच आँ, इन आँ मेड़े आँ आ जाँ मैं दो अधे जो बहना जाँ कि गनुनों दोाये एनकर्ण, दोाये एनकर्ण, दोाये मेरे ऐसी बेज़ती क्यों कि जानी है मालिक मेरा क्या गसूर है तूने हमारे साथ घद्दारी की है घद्दारी आपके साथ और मेरे अधूने हमने रगुनात की जमीन अपने कम्जे में ले ली ते क्योंकि हमें उस जमीन पर अपने जानवरों के लिए तालाब बनवाना था और तूने भरी पंचायत में हमारे खलाफ गवाई दी लेकिन सरकार सच में है तो वह जमीन लगोगी ही सच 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 अरी अरान इस गाव में सच वो है जो हम कहते हैं लेकिन पंचायत में जूट बोर मारेक, मेरेक नाही, मारेक मुझा जही सभार दो, मुझा जिर्धा करवा दो मादी मेरे बेर जतीए मद करोवाई मारेक अगावालो सुनो लगातार 30 साल हमारे गाव अनंत्पुर के सुरज ने रामपुर के मशूर लठेत रामूर्थी को लाठी के दंगल में हाकर पहला इनाम चीता है खर्जुस्ताथी है आप लाभिना बद्रा के बुजुरिया जा जैसे च्मके भी में च्बद्राथ के जिरिया था माइथ जैसे जैसे फ्रमपुर्दाथ चणखो जीबके चणखो ल्ला की कासम आज घुश्क था पानी पिला दिया गुरू ने वां अम्बा का बेटा है शाक्षाथ दुर्गा का शेर है मेरा सर्जु ने क्यों नी इसी बात पर एक और हो जाए हाँ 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 एक बात पल्ले नहीं पड़ी गुरू कि लाजो पछाई की तरह तो पीछे पड़ी रहते है तुमारे लेकिन आज दंगल में वावा कर रही दे राम मुर्ति की अरे वो वो क्या है हरिया उसका बाप जो है वो जमींदार का हुपका है तो सुसरी बेटी चिलमची होगी की नहीं होगी तु यहां क्या करने आई है जा रामपुर गाउं जा और राम मुर्ति के घाव पर हल्दी गुड़ लगा जाकर उसके घाव पर गुड़ लगाए मेरा ठेंगा मैं तो तुझे गुड़ खिलाने आई हूँ अरे जा दोगली दंगल में तो उचल उचल के शैजरी ती उस र गुड़ गराए ताकि तु और चौट लगाए और दंगल जीत जाए अरो यारो मेरी जीत की कामरा थी हाठी थी तो यह साबित करने के लिए तुम्हें इम्तिहान देना पड़ेगा इम्तिहान, यह भांग का प्याला पीना होगा भांग हां अघर भीया इदा एड़ मुखड़। इदों किया जएड़ हो एपो एड़ पहाइड बिदया एड़ एड़ भंभं बौले! लगा रगड़ा लगा रगड़ा तो मिट गया जगड़ा के तेरा मेरा मेल हो गया पसमे हो गई रे इंतहाल में बनम तु फिल हो गया लगा रगड़ा तो मिट गया जगड़ा के तेरा मेरा मेल हो गया अब कि दूसरा इंतहाग क्या है तुम्हें कुट नहीं होगा दूसरा इंतहाग तो जो बले में घर जाओ, तो एक इशारा कर दिल मर, मैं खड़ी खड़ी यही मर जाओ इस तेरी अगा पे मर जाओ, सारी दुनिया से लड़ जाओ, घर बना लू आ तेरे दिल में, मैं आज न वापस घर जाओ सारी दुनिया तमाशा देखे, शुरू अब खेल हो गया सारी दुनिया तमाशा देखे शुरू अब खेल हो गया पास में हो गई रे इंतिहान में दलम तूसे लो गया लगा रगणा कर दाना कर दो आपिए रे भिज्ल आप टूसे लो कर दोलाओ आप पूच्को गोईः हुश्मेह इसमेद आराप गोश्मेह भी अम्रेव तो टुछ ने ना दुछ टैने में आजिक और सब्सक्राइब किर थारो कि लॉष कर दोड़ी कर दिए ना यॉष फारो बंग पीके तुमाल गारी से और फ्रंटी और मेल हो गया लगा रगडा तो मिट गया जगडा कि तेरा मेरा मेल हो गया कि तेरा मेरा मेल हो गया अरे गरमा गरम खाना मुझे भी देते मा भूग के मारे जान निकली जा रही है हर चीज में उटावली करता है हाथ दोए तुमें चलो हाथ पांध हो किया खाना खाने बैठ गया ऐसे खाने के बाद हाथ दो लूगे न मा मेरे चौके में बिना हाथ पांध हो रोटी नहीं मिलती चलो उट थोले सूरज वरना खाने से हाथ दोने पढ़ेंगे झाले से खाने से हाथ पांध है अरे दूहाई है माँ डूहाई है आज लेकिन आज पानी सार लां मार ऐसा डेया सुरज ने कुछ ने रड़ी स्कालीा नाज मेरी लॉप त्ष सकितो परहेे लग रहे आज की तैंकि कि पल्कुल छुडाएं छुडाएं अरे चुपकर, तनमन की सुद नहीं है इसे, और इसकी ये दशा, इस दुष्ट ने अपने लॉंडे लपालों के साथ भंग पिला कर की है, अरे मा, अब तुम ही बताओ, कौन बिया करेगा इसके साथ, अरे अपने छोडे को समझाओ, वर्दा मैं ग्लाव छोड कर चला जाओ मा, माफी देदे, फिर ऐसा नहीं होगा, माफी मांग मीलकंट से, अच्चुप चाप वहां कान पकड़कर रूकरू बैजा, सुरज, सुना नहीं मैंने क्या कहा, कुक्र कुकु, अरे चुप कर, अब आगिया दो मा, ताकि मैं भी इस भावली को घर ले जाओ, उस पर ठक्ठा पानी ढालू, ठैरो निलकंट, मुम मीठा करके चाओ, बस मा, तुमने पॉपी को सजा दे दी, मेरा मुम मीठा हो गया, खीर, जीती रहो लेटी, धीरे बेटा, धीरे, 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 क्या खीर बनी है, अच्छा, केसर भी डलाए है, गदे की अउलाद, उन्लो के पठे मुनीम, उनका बवादिया साने, अगर तेरी रोटी भी हराम नहीं की, तो मेरा नाम भी सूरज नहीं, अन्देरा का नुगर साले तेरे गर में, जाचा, जाचा, तुम्हारे लिए घीरा पूरी लाओं, अरे जीयो मेरे शेर, अरे, जाचा मा रही है, तुझा के चुपचा, आजा के चुपचा, नर्प में जाएगा ये मुनीम का बच्चा, सामने रख्यों ही रोटी हटवा दी, लो देवाजी, जल्दी से खालो, बहुत भूखी होगे, अब क्या बता है बादी, अरे मर गए, छिपचा बादी, छिपचा, मारी है, सर्जु भाई, खाना खाई लो, मा का है, सू रही है, तो ठीक है, चुपचा, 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 सूरेज कुछ खाया तुने तुमने हुकम दिया कि आज मुझे रोटी नहीं मिलेगी तुमारे हुकम के खिलातेया पत्ता भी नहीं हिल सकता अच्छा चलो आजाओ तुम सब बाहर अपनी अपनी थालिया लेकर तुम करता है यह सब तुझे और तु है कि सारा देन मटर खश्टी करता रहता है क्यों करता है यह सब? चलो बैट तुने खाया मा? तुझे भूका रखकर मैं खा सकते हूं कभी? कभा? मैं शहर जा रहा हूं कुछ ना हूं तुम्हारे लिए वहां से? तुम्हारे जारा है तो घर का कामकाच कौन देखेगा मगर मा? जल बाहर जाके मुंची जी से हिसाब किताब ले और फिर भीकू के संग जाकर गन्ने के खेतों में पानी लगवा समझा? तुझे जाना है तु तू जाना अपने बाबा के साथ मैं चाचो काखेला छोड़के कैसे जा सकता हूं? ठीक है तो फिर तू यही रहे मैं जारी नानी यशोदा की हाँ इस पे नजर रखना? जी माजी चल रहा है आया मा जाजा मंडी जाही राय उगराने के लिए तो पूरन दर्जी और लालचन सुनार के यहां से गीता की शादी के जोड़ा और गहने लेते आना आच्छा मा अब तुम मेरे नजर बंद हो बोलो तुम्हाने साथ क्या सुलूक किया जाए? सुलूक? चोड़ दिया जाए या जी बताता हूं सुलूक तुम्हारा लोड़ा बंदू मैं रुप्चा भवी कहा भागोगी अब बोलो तुम्हारे साथ क्या सुनूक क्या जाए? माजी पाउं दबादू चाचा, ठक गए होगे मखाल लोड़ाता पाजी मुंची से हिसाब ले और भीकू के संग जाकर गन्ने के खेतों में पानी लगवा अच्छा चाचा मा, मेरी रोटी खेता भिजवा देना या जा भिजवा देगे क्या बात है भावी आज ये गोबर गनेश बनकर क्यों बैठा हुआ है अभी तक मा जी ने रोटी नहीं भीकिया इसे अरे मैं तो भूली गई बंसी के बाग से तोड़के लाई हूँ तेरे लिए ले, खा ले पेटू अरे, देख लो, देख लो भावी कितना नास उक्रा है ये इस नास पीटी के लिए मैं अपने बाप के गाली गलोट सुनू मार खाओ, बाग से चोरी करू और ये, ये अपने फटे हुए मुझसे दो मीठे बोलने ही बोल सकता मुझसे उल्टा वार करता है वार अब मै खरूंगा बतोड़ी जले पर्निम्क छड़की अब अधा, अधा ओशे ठाकुर साहाब अधा ओजे ठाकुर साहाब शहर आया था, सोचा हुजूर के दिदार करता चलू और सुनाओ, गाउं में तो सब ठीक ठाक है न अब क्या बताएं हुजूर, जब से आपने गाउं छोआ है वो महफिले, वो जलसे, वो मुझरे, सब हवा हो गए अब हम गाउं जाएं भी, तो किस मुह से बनने तुम तो जानते ही हो, कि ठाकुर जस्वीर सिंग ने अपनी बेटी प्रभा से हमारी मंगनी ये कहकर तोर दी कि हम मजबूर हैं, क्योंकि हमारी बेटी अंबा के बेटी राजंदर को चाहती है, और जब हम ये बेज़ती बरदाश्त ना कर सके, तो हम खुद प्रभा से मिलने के लिए गए प्रभा देवी, हम जानना चाहते हैं कि हमें क्या कमी है हमारे पास दौलत है, इज्जत है, सब कुछ है इसके बाव जूद आपने अंबा के बेटे राजंदर को पसंद किया क्यों, आखिर उसके पास क्या है जो हमारे पास नहीं संसकार तो क्या हमारे कोई संसकार नहीं आपके संसकारों को दौलत की पीमत लग गई है अब वो संसकार नहीं रह गए शराब और आयाशी की दलडल बनकर रह गए है उन सारे पुरानी बातों को भूल जाए ठाकुर साहब मेरी मानिये शादी कर लेचे बंदे मिया, सुहाग रात तो हम यहां रोज ही मनाते हैं लेकिन जो चोट उस खमांडी औरत ने हमें पहुचाई है उससे हम जिन्दगी भर नहीं पूलेंगे आदावर ही थाकुर साहब कलिया खुब चुन-चुन कर लाती हूँ गुलावी भाई आपके ख़दमत करना इस बंदी का पेशा है हुजूर मुन्नी भाई कहा है अपने कम्रे में हुजूर का इंतिजार कर रहे हुजूर क्या बात है पैसे घुसे में तुम और भी खुबसूरत लगती है मुन्नी भाई चाहिए ये चिकनी चुपड़ी बात ही हीरा बाई को ही सुनाये जाकर हीरा बाई क्या कह रही हो कौन हीरा बाई फर्चाई कहीं के चुप मत बोलिये पिछले शनीवार आपने हीरा बाई के यहां रात नहीं गुदारी उसके तबलची ने मुझे सब बता दिया है जल गई इसका मतलब तुम सचमोचा में चाहती हो अहां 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 अधा इतना सुन्दर सादी का जोड़ा तो मुझे अपने ब्यापर भी नहीं मिला था अच्छी बहुत सुन्दर जोड़ा है जब तुम्हारा अशिर्वाद है नानी हम का बुलाई रहीं मा देख तो भी कुद यह गीता के ब्याका जोड़ा और गहने है ठीक है ना यह एतना कुल करेका काजर होत रही मा अरे एक बेटी ही तो ब्यानी है कोई कसर नहीं छोड़ेंगी धूंधाम से शादी करूंगी अपनी गीता की लो नानी मा गीता जी यह देखो तुम्हारी शादी का जोड़ा और गहने ता इस सब इस सब हमारे हमार है हम तरह में राम लीन में जाती यह तेरे ब्याह सजोड़ा है इसे ब्याह में सही पर न को फिर हमार ब्याह हम थे आज एक करई दो उनका अज्फ हाज ही तमया करने में इस बढ़ारगीर नहीं सीते नहीं, राज महलों में पली, चनक नंदनी, बनबास के दुखों को कभी जेल नहीं सकेगी, भूक और प्यास से सारे आदर्श तूटकर दिखर जाएंगे, भूक और प्यास के डर से अपने आदर्शों से गिर जाने वाली सीता को, राम की पत्नी कहलाने का कोई अधिकार नहीं नाथ, कठिन रास्तों पर चलते चलते, तुम ठग जाओगी सीते, पत्रीली धर्ती पर सोते समय, तुम्हारे कोमलंग कर रा उठेंगे, त्री वो शक्ती है, जो घर को स्वर्ग और आंगन को फुल्वारी बना देती है, निश्वास कीजिये, रगु कुलतिलक, सीता, जंगल को भी मंगल बना देगी, से इसदा सब दिन मिल ही, सब इसमय अनकू, हांस गवानी तुम नहीं बन दो, मैं भी अपनी शादी का जोड़ा पहन कर आती हूँ, कि हुआ है, यहाँ हैूँ, यहाँ ऑज़ा ओना शादी कि अपनी नहीं आती है, अब अ कि हुआ हैं कि अ कर दो आपका वियान मने लिख लिया है आप यहां दस्तखत कर देजिए आपका देजिए कर दो कर दो कि पात पीड़ियों से यह सर किसी के सामने नहीं जुका सम्धर लेकिन आज आज मैं जस्वीर सिंग अपनी पगड़ी अपने पुर्खों की इज़र तुम्हारे पैरों में रखकर तुमसे अपनी पेटी के सुहाग की भेक मांगता हूँ गलती किसे नहीं होती संधर हमने सारा इंतिजाम कर लिया है बस तुम्हारा बयानी प्रभा के सुहाग को बचा सकता है और आपने मुझे हमेशा अश्रवाद दिया था पिदा सुहागर रहो पेरी सुहाग को श्रवान को बचालो ईसके सरे बापकी तैरहने दो माजी यह तरही हो बुर जाएगा माजी आशाया हाँ बचालो माजी एरे रहा हों अऱ už कि एसे ढखेखे लुड़ा है! झाल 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 झान्जा जाज़ से समय आजडवा कार दो। हुआ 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 experiences binali झाल झाल आदालत की कारवाई शुरू की जाए यूर ऑनर मुल्जिम ठाकुर राजेंदर सिंग वल्ड ठाकुर बानू परताप सिंग गाउं अनंत्पुर पर इंडियन पैनल कोड की दफा तिन सो चैतर के तहट अपने नौकरानी गिता यादो के साथ बलाद कार करने की कोशिश और इ ठाना अनंत्पुर के दरोगा की रिपोर्ट के मताबिक मुल्जिम राजेंदर सिंग के इन संगीन गुनाओं की सरफ एक चश्म दिदगवा है और वो है मुल्जिम की माज श्रीमती अंबा देवी श्रीमती अंबा देवी ने खुद मुल्जिम राजेंदर सिंग को पुलि आकर करिए मैं गीता की सौगन खाके कहती हूँ जो कहूंगी सच कहूंगी मेरे बेटे राजिंदर सिंग ने गीता की हत्या की है नहीं करें ने लो खाके कि आला की और ने बेटेंगी जीता की बेटेंगी मैं मैं गीता की जया याके की बेटेंगी मुझरीम राजेंदर सिंग्ग, वल्द ठाक और भानू प्रताव सिंग्ग के वैश्याना जुर्म की वाहिद एक चश्मदीद गवाद, मुझरीम की मा, शुरीमती अंबादेवी के ब्यान को मद्देन अदर रखते हुए, यह अधालत मुझरीम राजेंदर सिंग्ग को इंडियन पिनल कोड की दफा 302 के तहट सदाय मौत का हुक्म देती है। मुझरीम पिनल को ये जर रखते हुए, कि जर मेशी ओवादेवी को इंडियन अंवादेव्यान चश्मदी, झाल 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 पहुँ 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 तुमने मुझे विद्वा बनाया है तुम हथ्यारिन हो पावई पहुँ मैं जाढ़ के पावई जाढ़ मुझे नही घाल जोलो मुझे नही जाल जबला पुण में तक उड़ा THAT enca गिए जड़ा या या कि री रही है भदी जगा भा भज जपाल ये बला ये जार। भाली आचाओ में दुख जोड़ा अधा गाइवोग एधा दूद पीलो आयरे दूद नहीं प्यूंगा अधाटी के हातों से अधाटी के हातों से उसने तेरे संसे तरे बाप का दाया चीन लिया वो तेरी दादी नहीं है वो तेरी दुष्मन है वो हम सब की दुश्मन है आज के बाद कभी उस मनुस औरत का नाम इस घर में मत लेड़ा बेटा कभी मत लेड़ा आओ नानी कैसी हो अंबा? ठीक हूँ रजट से मिलने कहीं थी क्या बताओं अंबा? जब से ओ लोग रजट को ले गए है उम्हारा पोता ना कुछ खाता है ना पीता है दिन रात बस उसके जबान पर एक ही रट रहती है कि कानी गाय का दूद पियूँगा दादी के हाथ से कानी गाय का दूद पियूँगा दादी के हाथ से कानी गाय कानी नादी के है een ड़ि ड़ी मैं छुई मैं चार मैं चार मैं चार मैं चार मुझे यहां से ले चल दानी, मैं यहां नहीं रहना चाता पहले तू दूद्ध पीले मेरे लाज़, देख, मैं काली का दूद्ध लाई हूं तेरे लिए तूम्हारी हिम्मत कैसे हुई इस घर में आने की, अपने खून से भरे हातों से मेरे बेटे को दूद्ध बिलाने की, इसके बाप को तो फासी पर लटका ही चुकी हो, अब इस पर भी जादो तोना करके मुझे सब जीन लेना चाती हो, ऐसे अप्शब मत मोल बहू, राचत मु आरे पुर्खों की इज़त पर ठूपकर, हमारी बेटी के सुहाक की हत्या की है, तुमने अपनी जिद और हटके मारे हमारे दामाद को सूली पर चाहाया है, जो सूली पर चाहा, वो आपका दामाद था, तो वो मेरा बेटा भी तो था सम्झी झी, खामोश, फिर कभी हमें अपना सम्धी कहने की जुरत ना करना, ये संबंध राजा की चिता में जलकर राक हो चुका है, और वो चिता और उसकी आग तुमने लगाई थी, नहीं, अपनी मौत और अपनी चिता का जिम्मेदार खुद राजा था, जब भी कोई घोर पाप करता है, उसे अपने करम का जिस पल मेरे बेटे ने उस करीब कुमारी लड़की की हत्या की, उसी पल उसने अपनी मा की मंता की भी हत्या करते हैं, तक तो ये है, कि पाप को ही करता है, और उसका रोना सिंदगी भर उसके, सगे ही रोते हैं, पहु, मैं भी बिंती करती हूँ, राचत को लेकर अपने घर चलो घर? कौन सा घर? वो घर जहां से मेरे पती के अर्थी निकली वो घर जहां से मेरे सहाग के चूड़िया दोगी तो घर नहीं, शम्शान गाट है अरे बहु, तेरा सहाग लोटा है, तेरी माँ सुने हुई है तो मेरी कोग भी तो सुने हुई है, मेरी मम ता भी तो बेमाट मरी है लेकिन खुद्रत के फैसले के सामने हम सब को शीष जुकाना चाहिए शीष, तुम जुकाओ जाकर अपने घर में हमारा सर ना किसी के सामने जुका है ना कभी जुकेगा पिताजी ने बहुत बड़ी भूल की थी तुम्हेरे सामने जुक कर वो नहीं जानते थे कि तुम क्या हो हमारे घर में खूनी और कातलों के लिए कोई जगे नहीं मैं है कहता हूं दिकेशाफ लंदीर तुम्हेर मेरी माँ पर हाथ उठाया मेरी माँ पर हाथ उठाया माकलसम मैं तेरे हाथ तोड़कर रहूंगा कमीने कुद्पे मेरी माँ पर हाथ हुगा करा दा तोड़ recomend Com करें तूने मेरी मां पर हाथ हुगा करें सराज चागुर्सदों इसे माफ कर दिजills चौड़े तुझसooo मेरा कुच और था कि मेरी मेहा है द्वार नहीं है कि वह बद चलन और बद कमाश तो तुम्हें छोड़कर चला गया प्रभाद लेकिन हम तुम्हें यकीन दिलाते हैं हम तुम्हें कभी नहीं चोड़ेंगे सुनो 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 गावालो आज अनंतपुर और उसके दस गाव के सरपंच का चुना होने वाला है इसलिए दिन के तीसरे पहर गाव की चोपाल में सब लोग इगठे हो जाएं अरे भाई इस साल भी अपना कूरता पाजामा टोपी और पांसेर गुर पक्का है अरे भाई थाकूर जस्वीर सिंग के इलावा अनंतपुर का सरपंच और कूर बन सकता है अरे थागू साब आगे थागू साब आगे गाव आसियो अनंजपुर और उसके दस गाव की जरता के पूर जोर अनुरोद को ध्यान में रखते हुए गाव अरंजपुर और बागी के दस गाव के पंचों ने इस साल सरवसंति से मान अन्बा को अपना सरपंच चुना है शाकिसाब पंचों ने भूल की है मन पर दवार सरपंच पमी की लाइक नहीं हूँ मैं आप से बहुती करती हूँ, सर्पंच की जिमधरी आपी संभाली चाल मांबकी, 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 भॉयों, आज का दिन, हमारे गाउं के लिए सबसे ब्ला शुक दिन है, बैसे तो हर साली मांबा गाओ के मंदिर में दुर्गा माता का जगराता करवाती है लेकिन आज हमारी सर्पन बन कर मांदूर्गा का जगराता कराएगी मांबा की जये! मंबा की अपनी बहन की चोरिया तूटने का तमाशा तो देखी चुके थे अब अपने बाप की इज़त को हठ्यारीन अंबा की पहरे तुने पिस्ता भी देखाए शाबाश मेरे वीर, शाबाश मुझे तेरी ये सुनी मांग की सौगंद है मैं अंबा की हस्ती को हमेशा के मिठा दूगा रडवीर, अंबा को इतनी आसान मौत मत मरो उसने सारे गाउं के सामने हमारा सर नीचा किया है उसे तिल-तिल करके मारना है अंबा को तिल-तिल करके मारना है असी चार चुरासी गंटेया वाली माता तेरी जना ही ये पुझेया पाउना वाली माता तेरी जना ही ये उचिया लाटना वाली माता तेरी जना ही ये शेरों वाली माता का जब नाम खुबा पर आता है जनम सफल हो जाता है अज माता का जग राता है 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 माता की तरशन कर दी मन पंदिर पन जाता है माता का जग राता है माता का जग राता है जै माता दी जै माता दी जै माता दी जै माता दी कुषिया पांटे शेरो बाली लोगो भर लो जोली या खाली कुछ मत मांगो बन के सवाली माता के भक्तों को बिन मांगे सब मिल जाता है जनम सपल हो जाता है माता का जग राता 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 है माता का जबिराता है आओ चले सब हम के मारे आओ चले सब हम के मारे जग जीवन के रस्ते सारे जाते हैं माता के द्वारे माता के द्वारे से सिधा स्वर्ग को रस्ता जाता है जनम सफल हो जाता है अज माता का जग राता है माता जब आखा है, अजि माता जब आखा है माचा गाजा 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 गाजा, एक हाजा गाजा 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 चुशन इन मुशिती, खुशम गगाना प्रश्माद से खुश्मक होना साचा दर्द मिले मुष्रोना यह जीवन में कर सपन सरोना जो खोया जो पाया जग में ही रह जाता है जनम सपल हो जाता है तजमादा का जग राता है जनम सपल हो जाता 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 है मेरो बाले माता की जै जै बोलो कि जै ब One-D виघु साथ भोलो कि जै बोलो कि ओन मेनी सुने जै बोलो कि जै बोलो कि जैब भोलुड़ तो किने जै पहलो झाल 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 चैनल झाल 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 अंबा तिरी हवेली में आग लग गई हखड़ब concept ね neo झाल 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 दरोगा जी यह क्या को बाशा है दरोगा जी मैंने इस हराम खोर को सब के सामने मेरी हवीली में रंगे हाथों आग लगाते पगड़ा है आप रिपोर्ट दर्ज कीजिए और इस शैतान को हवालात में बंद कीजिए सूरज रात बहुत हो चुकी है कर सुबार दस बजे तुम सब चेशंदीत गवाहों को लेकर यहां आजाओं मैं उनके ब्यान लेकर कानूनी करवाई करूगा गवरावा सूरज तुमारे साथ इन साफ होगा चलो यह आपने क्या किया चोटे ठाकूर इन नमक हरामों की इतनी जुरत कि मेरे बेटे की मुश्कें बांद कर उसे ठाने ले जाएं यह एक एक घर में आग लगातूँगा ठाकूर सहब कलता के लिए मैंने कानूनी करवाई टाल दी है लेकिन कल अगर सब चेशंदीत गवाहों ने गवाही दे दी तो मैं मजबूर हो जाओं गवाहों की तुम चिंदा मत करोता होगा हम सब का मुझ बंद करतेंगे लेकिन हरीहरं गवूं कैसे बंद करेंगे हो भी आया था जंब भी कवाही देगा को कवाही नहीं देगा हरीहरं कल कवाही नहीं देगा गुठे अगर तूने जबान खोली तो मैं तेरी जबान काटकर घावंग के कुट्टों को खिला दूंगा हाद सुरज कौन कौन है तुम्हारे चेश्मदीद गवां जिन्होंने कौर अन्वीर सिंग को तुम्हारी हवेली में आग लगवाते हुए देखा इन सबने देखा जरोगा जी ये ना थू ये हरिया ये पांडे पांडे तुम लगों ने आप अंको को अखिश्मदी अधी अधिक आप अधान लिए अधाय आप अधिया रंवीर को देखा मेरा घर चलाती है मैंने देखा था मैंने इस मर्दूद रन्वी को सर्जु के घर को आग लगवाते देखा था दरोगा जी अरे देखा तो इन सब ने भी था मगर ठाकुरों की डर और जुल्म के मारे इन सब के मुझ को लखा मार गया है इसके बयान पर ध्यान मत देना यह तो पागल पगली है अपना बुरा नहीं सोच सकते हैं कि कल रात को यह अपने घर से निकली ही नहीं थी सूरज तेरा कोई और गवाए है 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 दरोगा जी चाचा हरीहरन तो जा हरीहरन को लेकिया नानी चाचा हरीहरन का है वह यह गवाई देने की नहीं आया हरीहरन अब कभी नहीं आएगा बेदा क्यों नानी क्यों जोड मों बोलने हिसाता और सच यह बोलने नहीं थिया जाता मार दोला उल्दे सुलम के ठेके धारों ने मार दोला अलबस शुक्रिया एज चोडो इसे एज चोडो इसे नहीं बटे नहीं पेठे, नहीं, इस पेचारे का घर जल गया है, ऐसी हालत में कोई भी आदमी अपने होशो हवास खो सकता है, पेठे, सूरज, हिम्मत से काम लो, चौड़ो बरें पेठे, बरेल होशो हर्या दूरा, यह सब क्या होवावाश है, अमाज जिसे ज्यादा प्यार करते हैं, उसकी बड़ी सथयां पर इक्ष्ये लेती है, उसकी खेल नेरा ले, तो दिल चोटा में सर्थ, माज चोटा मूँ बड़ी बात तो हरा है, एक चोटी से जौप में हम ले अच्छ तो होगा मेरे घर चल कर रहा हूं गोगा मार दूर्पा तो चर्णों में बैठी है इससे जब अच्छी और प्रवुत्य जगह भना और कहा है आप यह सवजू बना रहा है इस तो कि अ कि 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 क्ष ग्ष्ण कि आप गए अगए अगर गए अग मेंदे तु यह जो आपने घर जा नहीं चाटा मैं तुम्हारे साथ मिलकर अपना घर बनाऊंगा और तुम्हारे वार दाटी की साथ महीं रहूंगा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो आप्राइब आपो झाल झाल एक स्वर्ग है आशुमान पर एक स्वर्ग है धर के पर एक स्वर्ग है आशुमान पर एक स्वर्ग है धरती पर आस्मा के स्वर्ग से सुन्दर स्वर्ग ये अमारा है वहाँ जाने क्या है क्या नहीं है यहाँ घर हमारा है एक सर्ग है आसमान पर, एक सर्ग है घर्टी पर, आसमा के सर्ग से सुन्दर सर्गी हमारा है, वहाँ जारी क्या हे, क्या जेही है, यहाँ घर हमारा है एक शर्ग है आश्मान है एक शर्ग है भर्टी है ओ ये सारी दुनिया कहती है इस घर में अंबा रहती है मत समझो एक मकान है दिवी मा का मरदान है ये इस बात का सब को ध्यान रहे इस घर की उची शान रहे हमको मा तेरा खहना जान से भी प्यारा है माहा जाने क्या है क्या नहीं है यहां घर हमारा है मेरी ऐसी बभू ऐसी बाचे संजोग है मेरे कितने अच्छे मातो हम सब की माता है तुझे कौन दियादा भाता है इस घर की शान है तुम सब से मेरी जार में जान है तुम सब से कोई दिल का है टुकडा कोई आँख का तारा है माहा जाने क्या है क्या नहीं है यहां घर हमारा है एक स्वल्ग है आसमार पर एक स्वल्ग है घर की पर क्यार पर भो गर जाता दुम से लुक तो एक सकते अच तुम आटनाथ प्रों अञे टुम से घर राछान bon間 क्यां जानद कोई अक पर च लुदा, बासे बासे प्राद मने हम् सब से हम से में जार वर उर्छर, हम् कपनों के दीप जलाओ, आओ प्यार की जोद जगाओ, ऐसी है ये प्यार की जोदी, जो कभी भी कम ना होती ओ, ये रात है दिपों वाली, माना है आज दिवाली माता तेरी मम का का ये सारा उजियारा है, वहाँ जाने क्या है क्या नहीं है, यहां घर हमारा है एक शर्ड है आशमान पर, एक शर्ड है घर की पर एक शर्ड गजा एक का ये आशमान पर भी एक शर्ड है एक शर्ड हन तेरे लिए्वाब ओ दिन आया पड़ा ये रंगीला रंग विखर गया नीला पेला अमत छे कयामत कर दूँगी तेरी मां से शिकायत कर दूँगी क्यों हार ये लोगों हूली का या खेल है पोख मी चोड़ी का पकड़ूंगा मैं पीछे दोड़ूंगा आभी तुझे रंग के छोड़ूंगा अखिया कहा है देलवर जी कहां ये इशारा है वहाँ जाने क्या है क्या नहीं है यहाँ घर हमारा है एक स्वर्द है आसमान फर एक स्वर्द है आसमान फर एक स्वर्द है घर की पर एक स्वर्द है आसमान फर एक स्वर्द है आसमान फर एक स्वर्द है घर की पर और अधिर आओ बहुत दिल लगा दिये शहर में पुछ बात बनी बात कैसे न बनती पिताजी आप हुकम करें और वो काम नहों ऐसा चमतकार हुआ है कि अब अंबा की सारी जमीनों की मालकिन मेरी बेन प्रभा होगी लेकिन कैसे रणवीर अंबा की जमीने तो सांजी है उन पर सबका बराबरी का हग बनता है बनता था कहो प्रभा ये कानूनी शत्रंच का खेल है शैतुम डोगी मात से अंबा को बचना होगा बिला शक अंबा के खेतों पर उनके कुम्बे के हर आदमी का बराबर का हिस्सा है लेकिन अंबा के पती भानू परताब सिंग मरने से पहले अपने खेतों को अपने बड़े बेटे राजिंदर सिंग के नाम कर गए थे और जी जाजी के मरने के बाद उन खेतों पर अब कानूनी तोर पर तुम्हारा अक है पर रणवीर जहां तक मुझे मालूम है अंबा के स्वरगवासी पती ने तो ऐसी कोई वसियत नहीं की थी उन्होंने नहीं की तो क्या हुआ हमने करवा दी ये रही स्वरगिया भानू परताब सिंग की वसियत अब अंबा और सूरज इस वसियत को जूठा या जाली साबित करते फिरे कचेरी का मामला है दस बीस साल लगना तो मामूली बात है कब का कंबा बिचारी तो जीएगी न नहीं और सूरज बूड़ा हो जाएगा अदालत का फैसला सुनते सुनते शाबाश रनवीर तुमने तो कमाली कर दिया पर ये तुमने किया कैसे दिमाग से थोड़ी से मिटी थोड़ा सा चाय का पानी थोड़े से हाई नोट बस स्वारगिया बानू परताब सिंग की वसिय मा बेटा दोनों मा क्या गजब गयरा के गन्ना होगा खेत में आशुलाद दो मैं कताई करने जा रहा हूं सब मा दुर्गा का अशिरवाध है बेटा उनकी आगे माथा तेक जए दुर्गा मा कर देडिए सर्जो कि फैरियत चाता है तो खेट में पाऊ मत धरना अब ये खेट क्या तेरे बाप का है कि तू हो तक हो ने मुझे मेरे केट में जाने से रोकने हो ना थेरे खेट सिर्फ कल तक तेरे थे आज से ये मेरी बेहन प्रभा की मिलकियत है लगतार अनवीर आज तुने सुबह सुबह ही चला ली है सर्जो चा मुन्ना घर जा शराप पीकर खोड़ सवारी नहीं करते गिर जाएगा चला रहे कटाई शुरू करो अगर किसी ने भी फसल को हाथ लगाया तो वही धेर कर दिया जाएगा बढाएगा बढाएगा वह उणार वह वह कर शुर फिर भी हम तुर यह वह उल कर तुर हम सूराज, छोड़ दे उसे! सर्जू, सर्जू क्या हो रहा है? अच्जू, अच्जू, आज इस आक्षास को मैं जिन्दारी चोड़ँगा! सर्जू, छोड़ दे इसे! अच्जू, मौझा अच्जू! सर्जू, सर्जू! क्या बलो मचा रखा है? करने के लिए हवालाद में जा इनके दुश्मन कुवर रन्वीर जो कर रहे हैं कानूनी तोर ठीक ही कर रहे हैं क्या कह रहे हैं तो फत्लों पर हमारा अधिकार क्यों नहीं है माजी यह सारे खेट और उनकी फ़स्य आपके स्वर्ग वासी पती ठाकुर भानुपरताब सिंग अपनी वसियत में अपने बड़े लड़के राजेंदर सिंग के नाम लिग गे थे राजा के गुजर जाने के बाद इन सब पर उनकी विद्वा श्रीमती प्रभा देवी का हक बनता है यह सरासर जूट है जालसाजी है दोका है जूट और सच का फैसला अदालत करेगी तब तक यह खेट और फसल अदालत के कब्दे में रहेंगे गार्दों सबकारी एईलान पनता है यह झालत के बास्ट के यह हूँआ है वह एईला के सबढ़ करा से सकता है करा यह सक हम घंक बास्दा वा मैस वाय समया जालत क sub reversर अशड़ की विधा ओग में जा क्या रहर त backyard जाल दोटतु है तर चाजरो पाह है गिवाने को जाने कर जा कि एर श Cabा वह सती है तक्र किसकी आदालत मेरी मा की जमीन को क्या कानून जोतने आया था क्या अधालत ने 20 पोटे इसमें क्या प्रभान एक भूम भी पानी पला आता हमारी प्यासी फसलों को लेचर ने सथाने नहीं नहीं दरोगा जी अच्छा मा इसे कानून को हाग लगा दूँगा जो सच्छाई का खोड़ता है यह कानूनी लुटे रहें बाग दूँगा अपने हाथ में लेगा तो कानून से बड़ा है दरोगा जी मा हाथ चोड़ते हूं सूरज को माफ कर दो यह नातान है सर फिराए उज्जर है यह पर कभी आसा नहीं करेगा इसे माफ कर दो दरोगा जी आपके कहने पर छोड़ता हूं माजी चलो अपने बेटे से कहो के आपे में रहे और उसे यह अच्छी तरह से समझा दो के पानी में रहकर मगर से बैर नहीं किया करते इससे पहले के पाफ का घड़ा भर जाए संभल जाओ रनवीर मेरी तो अनर्थ हो जाएगा नानी, तुम्हा कैसे? बिटिया, तुम बड़े लोग हो ठाकुर साहब से कहने की मेरी हिमत नहीं, येकिन तुम और अवरत हो मेरी बात सुनोगी और समझोगी भी मैं कुछ समझी नहीं बिटिया, अंबा और सूरज बहुत दुखी है उनकी दशा देखे नहीं जाती मैं तुमसे हाँ जोड़ कर बिंती करती हूँ उने ख्यामा कर दो विटिया, उने ख्यामा कर दो मानी, तुम्हारी उमर के लिहास के मारे मैंने तुम्हारी बात सुन ली अंबा और सर्जू अपनी करनी का फल बुगत रहे हैं यह तो शुरुआत है उनके बुरे दिनों की अभी तो तुम देखती जाओ पेट भरने के लिए भीक मांगेंगे दोनों मा बेटा अभी तुम्हारी तुम्हारी जाओ अभी पारी बुम्हारी जाओ कर दो कर दो कर दो यह क्या हलत बना रखिये कहां गया था तू अपना खेट रहा था अपना खेट खबर्दार जो आज के बाद उन लोगों के पास किया तेरी टांगे तोर दूगी यह बाज नहीं आएगा प्रभा यह फिर उन लोगों के पास जाएगा उन लोगों की तरह गवार और जंगली जाजा गारी को गारी मत दो मामा नहीं तो नहीं तो क्या हां आखे दिखाता है आज से तू इस घर के बार पैर नहीं रखेगा ले जाओ से चलो लेकिन सरकार खेट तो सर्जु ने जोट लिया खेट जोट गया तो क्या हुआ मैं देखता हूँ गाउं में उसे खाद और बीज कौन देता है सर्जु वापस कर दे इन लोगों के बीज वापस कर दूँ क्यों मा यह सबलब तो अपने हैं अपने हैं इसलिए तो मना कर रही हूँ मैंने चाहती इनके घर भी चला दिया जाए इनके खेट भी जब्त कर लिया जाए वापस कर दे यह बीज मा मैं यह बीज वापस नहीं करूँगा है किस नहीं यह बीज लोटा दे सर्चु तुझे मेरी कसम तुम सब अपने बीज उठाओ और जाओ यहां से कुछ तो सेवे करने का मौका दो नहीं गोविंट कहें ठाकरों को कानो कान खबर होगे तो तुम सब ते कहे ढ़ा देंगे वो लोग जाओ सर्चु अपने स्वार्थ के लिए अपनों को ही दुख और यातना के मूँ में डलना पाप होता है बीजा हाँ यह सब तेरे अपने हैं पराया तो सिरु मैं हूँ तेरे लिए मैं पराया हूँ मेरे अर्मान पराये मेरी इच्छाएं पराई हैं तुने हर कदम पर मेरे अर्मानों का गला घोटा है मेरी च्छाओं को कुछ रहा है तुने मेरी जिंदकी को जंजीरों में जकर दिया है महीं मेरी तो कोई हस्ती ही नहीं मैं तो तेरे लिए सिर्वे चलता फिरता काट का पुतला हूं जिसे तु चप चाय उसी तरह घुमा देती है सर्चू यह तो क्या कह रहा है मैं ठीक कह रहा हूं आज मुझे मालव हुआ कि इस पत्थर की मूर्ती को पूछे पूछे तेरा दिल भी पत्थर का हो गया है तेरी मंता मर गई है तेरे दिल में मेरे लिए ज़रा सभी प्यार नहीं अब तो रह यहां के लिए अपने असूलों और अपने से दांटों के साथ मैं जा रहा हूं सर्चू मन के अंजले तूट गया रूए शोदा मैया हरे मा रूठ गया मा का मन मपता का मंदिर ने मन के अंदर तूट गया रूए शोदा मैया हरे मा रूठ गया रूए शोदा मैया हरे मा रूठ गया शक हो तो शक दूर तो करने मुझे को कहीं से बात के तक ले प्यार बहेगा फून के बदले प्यार बहेगा फून के बदले ये इक सच है ये ही सच है ये सच कैसे जूट गया ये सच कैसे जूट गया बस मा बस कुछ आर न कहना मुश्किल होगा ये दुख सेना भीक गय मेरे भी नैना माफ मुझे कर दे तू हसकर मैं असवन में दूब गया मैं असवन में दूब गया माफ मुझे जूब गया असवा ये सच का माफ मुझे जूब ठार नैना ये टू जो है वे दूब गया माफ मूब गया मेले उन्हें बेचकर बीज लेया मंडी से नहीं लाचु नहीं यह बुच्से नहीं होगा मैं अपने खेट के कारण तेरे कंगन बेशते हूं यह पापुच्से नहीं होगा गंगन मेरी है और मैं तेरी कोई नहीं मैं पराई हूँ अरे निर्दई यह भेदवाव तेरे मनने कपसे आ गया तेरा दिल तो इतना चोटा कभी नहीं था रे अरे बैमान तू अपनी लाजो को अपने से अलग समझता है तू क्या सोचे बैठा था कि मैं सिर्फ तेरी हजी मजा खेलने खूदने लड़ाई जगर और खुशियों की साथी हूँ यह सोचे बैठाता तू क्यों है मेरे प्यार पर कि तू आज तक मुझे अपना नहीं समझ सका दूप बरना चाहिए मुझे कि मेरा सर्जू अकेले ही अपनी जिंदिगे की लड़ाई लड़ना चाहता है लाजो की तो इसे कोई जिरूरत नहीं लाजो लर गई तेरी लाजो जा सर्जू मुझे भी तेरी कशम है अभर टेरी साथ तेरी खुशिया कभी नहीं बाटनगी लाजो मजे माफ कर दे लग्वा कर दे कर दे कर दो यह लुद्ध कर दे 1 बागज़्यों को बीच किसने दिये हुआ हम पोछते है किसने दिये बीच खर्यू को थीथ हम चोटे थाकूर मात दूरगा ने सर्जू को उसने तुम्हारा हुकुम नहीं माना मेरी बात मानो ठाकुर तो आग लगवादो मा दुर्गा के घर में भी हाँ ठिकवादो उसकी मूर्थी को गाह से बाहर चलो अब गुसा थूब दो ठाकुर जो होना था तो हो गया वैसे इस साल ऐसी जोरदार फसल होगी अपने सर्जू के खेत में कि तुम्हारी आँखे ठंडी हो जाएंगी ठाकुर आँखें तो हम जरू ठंडी करेंगे सारे गाहँ वालों के सामने आज तुझे नंगा अरे हट नंगा कर जाके अपनी बेहन को कर तंडी करेंगे सामने इस सामने अपना भालों को झाल झाल हुआ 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 है चोड़ो चोड़ो मेरा हाथ चोड़ो मेरा हाथ चोड़ो इन हाथों से तुन्हें मेरी मा का अपमान किया मेरे घर में हाथ लगाई थी आज लाजो को सबके सामने नंगा किया मैं तेरा ये पापी हाथ आज तोड़ता हूँ तुन्हें तुन्हें मेरी और मेरी मा की संदगी को अपने पैरों तले रूंदा आए मेरी मैनत मेरी तकदीर को ठोका मारी है मैं तेरा ये पैर भी तोड़ता हूँ कर दो सब्खें हूँ कि अब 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 कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब मैं तुम्हारे किया ऐसानों का यह इनाम लेकर आया हूं आज मैंने गाओं के इस कंच को हमेशा के लिए बेकार कर दिया है समालो इस जिन्दा लाश्क रंदीर बेटे बेटे क्या हो बटो बटो क्या है रंदीर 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 मैं मैं सुराज को तंता नहीं चोड़ूगी हाँ पाँ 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 तो तो अधि पाँ अधि पाँ पाँ क्या हुआ प्रभाजी बगी का पया निकल गया आए मैं आपको घर तक चोड़ देता हूं नहीं उसकी कोई जुरुएत नहीं अभी ठीक हो जाएगा इसमें तकलुफ की क्या बात है आईए ना प्लीज तक्दीर ने आपके साथ बड़ा बेरहम मजा किया है प्रभाजी इस उम्र में जिंदगी ने आपको एक ऐसे चवराहे पर लाकर खड़ा कर दिया है जहां सिवाय तनहाई और तड़प के और कुछ भी नहीं यह पहार जैसे जिंदगी आप अकेली नहीं काट सकेंगी आपको एक साथी एक हमसफर की जरुवत है जो आपको वो सारी खुशियां दे सकें जो तक्दीर ने आपसे छीन ली है अगर आपको इतराज ना हो तो मैं अभी आपका साथी हमसफर बनने के लिए तक्दीर प्रभाव कभा मैं अभी तुमसे बहुत प्याद करता हूँ हाँ जलीर कुटे कमीने आगे अपने आपकास कर हज जाओ मेरे सामने से मुझे तुम जैसे हैवान की शक्ल से भी नख्रत है एक दिन तुमने मेरी दक्दीर को थपल मारा था और मुझे मारा है इसका भगतान तुम्हें अभी और इसी वक्त गदा होगा हुआ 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 है हुआ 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 ह Your Honor, मेरे काविल दोस जनाब सरकारी वकिल साहब ने मक्तूल शम्शेर सिंग के कतल का इल्दाम जो मेरे मुवक्किल सूरज सिंग वल्ठाकुर भानू पिरताब सिंग पर लगाया है वो बिल्कुल बेबुनियाद है सूरज ने शम्शेर का कतल नहीं किया बल्कि वो खुद अपनी मौत मारा गया इसे साबित करने के लिए मेरे पास दो गवा है मुल्जिम की माज श्रीमती अम्बा देवी और मुल्जिम की भावी श्रीमती प्रमा देवी यह अनर मैं अपनी पहली गवा श्रीमती अम्बा देवी को पेश करने की इजाज़त चाहता हूं इजाज़त है मैं जो कहूंगी सच कहूंगी सच के सिवा कुछ नहीं कहूंगी अम्बा देवी, पुलिस की रिपोर्ट के मुताबिक 11 जुलाई की सुबह सूरज सिंग ने शमशेर सिंग का कतल किया और इस रिपोर्ट के मुताबिक आप भी वहां मौजूद थी अब आप अदालत को बताईए कि शमशेर सिंग की मौत कैसे हुई सूरज ने शमशेर सिंग का कतल नहीं किया इसने मेरे कहने पर उस नीच को ललका रहा और उसे मेरी बहु प्रभा की इज़त लूतने से रोका उस लड़ाई में शमशेर सिंग अपनी मौत खुद मारा किया अब आप जा सकती है मिलॉर्ट अब मैं श्रीमती प्रभादेवी का बयान अदालत में पेश करने की इजाज़त चाहता हूँ इजाज़त है मैं जो कहूंगे सच कहूंगे सच के इलावा कुछ नहीं कहूंगे प्रभादेवी, श्रीमती अंबादेवी का बयान है कि उनके बेटे सूरज ने आपकी हिज़त बचाने के लिए शमशेर सिंग को लल करा और उस लड़ाई में शमशेर सिंग अपनी मौत खुद मारा गया अंबादेवी का बयान छूटा है आउडर आउडर तो फिर हकिकत क्या है हकिकत यह है जजज साहब कि जब मैं मंदिस से वापिस लौट रही थी तो खानदाने दुश्मनी का बद्ला लेने के लिए सूरज ने अचानक मुझे पर हमला किया यह तो मुझे मार ही डालता लेकिन ठाकुर शमशेर सिंग जो वहां से गुजर रही थे उन्हाने मेरी जान बचाने के लिए सूरज को रोकने की कोशिश की और आप इसे बहाद सूरज ने बड़ी बहरेमी से ठाकुर शमशेर सिंग को माट डाला यह जूट है बापस ले अपना जूटा बयान जूटा बयान तो तुम ने दिया है अपने बेटे सूरज के जान बचाने के लिए मैंने जूटा बयान दिया अरे मुझे जूटा बयान देना होता तो उस दिन देती जब मेरा बड़ा बेटा राजा इसी अदालत में मुल्चिन की तरह पेश था अगर मैने उस दिन जूट बोल दिया होता तो मेरा जवान बेटा भरी जवानी में ना मारा जाता मेरा हरा बरा घर बरबात में होता तुर मुझanguard में की सबास का बदल ले रही है अरे मारना है तू मुझे मारता है सूरज दि क्या बिगारा है तेरा क्या तेरी प्लग में से बचा नहीं इसका चरम है क्या तेरे लिए सिंप्री जान की बासी लगा दी यही अपराद है सुरज का सच बोल दे प्रभा नहीं को संसार में भावी देवर का रिष्टा हमेशा के लिए कलंकेद हो चाएगा अपने क्रोध और नफरत की आग में मेरी रही सही जिंदगी को मत पूँ कह दे कि सुरज निर्दोश है मुझे जो कहना था मैंने कह दिया जच सहा मैंने जीवन में कभी जूट नहीं बोला आप गवा हैं क्यूंकि इसी अदालत में आप ही जच थे और अपने बड़े बेटे राजा के गुना की एक मैं ही गवा थी और मैंने सच और म्याई की खातिर अपने दोशी बेटे को बली चड़ा दिया था लेकिन आज आज मेरा ये बेटा निर्दोश है इसका अपराद अगर है तो बस इतना कि इसने अपनी मा जैसी भावी की इस्जत को मिट्टी में मिलने से बचाया और अब वही भावी इसके तासे की शिकार हैं और इस मुकदमे में गवावी हैं अदालत उनकी शहादत को नजर अंदाज नहीं कर सकती तो फिर शहादत की बिना पर आप अपना फैसला करते रही है जग साहर मैं अपने बेटे की जान को अंधे कानून के अंधे तराजू में नहीं तुलने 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 मैं संसार की सबसे बड़ी अदालत के सामने फर्याद करूगे वो अदालत जहां जूट और कपट के लिए कोई जगह नहीं वो अदालत जिसका कानून अंधा नहीं वो अदालत जहां निर्दोश को सुबूता शाहदत की कोई ज़रूरत नहीं अब उसी अदालत में मेरा और मेरे बेटे की तक्दीर का फैसला होगा माँ मैं तेरे दर्बार में न्याय मांग में आए हूँ एक दिन तेरी ही दी हुई हुई शक्ती से मैंने अपने अपरादी बेटे को तेरे चर्नों में बली चरहा दिया था लेकिन आज आज मेरा सूरज निर्दोश है सर्जू निर्दोश है मां पिनिया और उसका कानून मेरे निर्दोश बेटे को मुझसे चीन रहे और तुछ चुप चाप बेख रही है यह तेरा कैसा इंसाफ है मुझे मेरा बेटा वापस चाहिए मैं दुनिया की अधालत को नहीं मानती है मुझे तुछ से इंसाफ चाहिए तुझे मेरा बेटा वापस करना होगा नहीं तो तेरी सौगन मैं बिना अंजल लिये मुझी प्यासी तेरे चर्नों में यही अपने प्रान्त दे दूघे शावाज मेरी बेंच शावाज तुने मेरे जलते जखमों पर संजीवनी लगा दी मेरा रोम रोम जो सूरज के खून का प्यासा था तेरी जैजे कार करता है जो माय और पिता जी नहीं कर पाए वो तुने कितनी ऐसा नहीं दगर दिया अब सूरज भासी के तक्ते पर अपना दम दोड़ेगा और अमबा भूख और प्यास से तरप तरप कर मर चाएगी कर अब सूर भासी के तरप कर लोग्या याइगा चराएगा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो करदा की कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर, कर दो कर दो एक दो कर दो कर दो मिल शो कर दो कर दो приз . . . . कर दो कर दो कर दो कर दो कर द साओ कर दो कर दी Чा-Чा? कि अब है कि अब अब कि अब कि अब कि कि अब तुम्हें क्या है अब तहीं जान ले वरत कि अब कि अब कि अब कि कि तुझे मेरी कसम है मा कि अपने अब तोर दे कि अगर तुझे कुछ हो गया तो इस सारे संसार को आग लगा डालूंगा पूब डालूंगा अब डुनिया को प्रवाने भरी अधालत में इतना बड़ा और काला जूट बोला वह तो चाहती है मैं भासी पर लटक जाओंगा और तुम्हें दम तोड़ दे ठागरों के जूट परेब और अधाचारों का बडला इस तरह भूक और प्यास से तालब तालब कर बड़ दे मा तेरा ये बेटा सूरज उन पापियों से किस तरह उनके अधाचारों का बड़ा लेता है मा, मा, अपने ये, अपने ये जाले वगए तोड़ दे मा, तोड़ दे मेरा ये बड़ तभी ढूटेगा जब मा तुरबन्याय करेंगी अधिक, इना हद करी के मुझे गंगचल पिलाएगा जा, वापिस चला जा सर्चू तुझे मेरी किसम सर्चू वापिस चला जा जा, अुझे मेरा जाएगा चाचा, चाचा, रुख जा चाचा, मज जा चाचा, दादी मर देगी, मज जा चाचा ब्रभद देवि, भुजाब! असे ब्रभद देवि, भु जाओ, मैं रुख जाओ, भुजाब! ल्गाओ चाचा बोगार मज Lewis जा खल जाओ भांदी ते भुजान कुझा एच खाचाचा खल चाहा noir शाडी मन लीजिश्टे आपने शाचा कर दो देगी मन्में Raptor प्रभाद मेर्जी से रभाद द्रभाद प्रभाद ये क्या शौर मचा रख़ा है तुम लोगों ने ये शौर नहीं सताय होई गरीबों की आवास है ठाकुर सहाब आपने जो गाह वालों पर गाये हमने सुपचाथ शही ने ले कि आप अपनी सलामती चाहते हो तो चुपचा वापस लोड़ जाओ हम वापस लोड़ देने के लिए नहीं है धागुरताब हम सच जूट का पैसा करने है धागुरताब हमें नहीं चाहिए हम अपनी जान दे देंगे मगर मां बार सुदज की जिन्दगी से आपको खिलवार नहीं करने देंगे प्रभाद देवी प्रभाद देवी जस्वीर सिंग रनवीर सिंग रनवीर सिंग ख़बार कोई भी आगे बड़ा तो गोलियोत है भूंग के रख दूंगा अप प्रभाद देवी मुर्दाबाद रटवीर सिंग मुर्दाबाद रचत तो इस भीर के साथ क्या कर रहा है बेटा बेटा मत को मुझे तुम मेरे चाचा मेरी डरी की जन की दुश्मनो रचत हाँ मैं सब कुछ जान गया हूँ देवी जैसी दाडी अपनी मांगा अपमान करता है और जो तुमने ben मेरी को जूट नहीं बोला अगर तुमने जूटedel लोगों के सामने अपने बेटे के सर पर हाथ रखकर कसम खाओ कि तुमने अदालत में तशी कहा था बेटे की और कहो कि तुम सची हो और मां बजूटी है हाँ करो यह भकवास और दफाओ जाए अज़त याद रख्मा अगो जूटी का समखाई तो चाचो और दाली तो मरेंगे ही जाते तेरा यह बैटा भी अभी और इसी वक्त यहीं खड़े-खड़े मर जाएगा तुछ मेर यह विद्ध किसी का बेटा है का कसम मैं तेरी कसम नहीं खा सकती जूटी है हाँ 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 मैं जूटी हो मैं फॉपिन हो चल मा, चल, मेरे साथ चल, चाचो और दादी को बचा ले, चल मा, मेरे साथ चल, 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 बेटा, चल प्रभा, लुक जा प्रभा, भरना में तेरे बेटे को घोली मार दूगा अब मुझे कोई नहीं रुकता हूँ प्रभा, जावी प्रभा, प्रभा, चाचो मुल्जम सूरज सिंग वल्ड ठाकर भानू परताप सिंग यह अदालत तुमें इजिन पिनल कोड की दफा 302 के तहत मुझें करार देती है नहीं नहीं जाचाफ मेरा देवन देशाथ जाफ जाफ यह क्या कहीं है आप था तो मेरा रक्वाला है मेरी इज़त का दुश्मत न शब्शेर सिंग था! और अगर उस दिन सोरग में.. अपनी चांद पर खेलका न बचाई होती थो मेरी इज़त लटी गई होती सोरग में मेरी इज़त बचाई और बोराक्षिस अपनी मांख हुच मारा गया लेकिन सूरज और मां अम्मा के इस उपकार का बदला मुझे वागे ने यहां एक गिनादर जूट बोल कर दिया मुझे मैं हूँ जजज सहाब जजजा मुझे मिननी चाहिए मुझे मिननी चाहिए तो फिर आप ने जूटा बियान देकर अदालत को गुमराचों किया पती की मौत में मुझे पागल करदिया सहाजर ऑफ्षाट बदले मुने नफरत की आज में अपनी ईवी जैसी चाहां को अपने काहत्याराम समझकर कूण की प्राषी हो गए थे नफरत के आज मैं यह भूल गई थी कि अगर मैंने अपने पती हधूया है तो मैंने अपना बेटा भी गवाया है तो यह भूल गई थी कि वह सिर्थ मेरी सास ही नहीं मेरे पती की मा भी है ना प्रत की आग में तब हुए मेरी इस मंता को आप मेरे छोटे से बेटे ने जंचोट के रख दिया हाँ जब मैंने अपने बेटे को मात के मों में चाते देखा ता मुझे मालूम हुआ कि बेटे के बिना मा के जीवन का कोई मोल नहीं बेटे के बिना मा मा नहीं और मैं अभागत अंभा मा से उनका दिर्दोश बेटा चीनने जा रही थी हितकार है मुझ पर और मेरी दफरत पर मुझे माफ कर दो देवर जी मेरे तुहारे साथ बड़ा अध्याई किया है मैं तुहारी गुनेकार हूँ चाह चाहे मुझे सजा देदो लेकर मुझे बाफ कर दो देवर जी मुझे बाफ कर दो लेकर पर देवर लेकर दो लेकर लेकर दो कर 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 झाल खो झाल लाल, लाल. कर दो कर दो कर दो अंबा तेरा जीवन इस धर्थी पर साथक हुआ आ, मुझ में समा जा आ, मुझ में शो कर दो आ, मुझ में कर दो आ, मुझ में इस बड़िए आ, मुझ में इस ऌ. प्रेमा दाली प्रेमा दाली प्रेमा दाली प्रेमा दाली झाल झाल